हम में से ज़्यादातर लोग ज़िंदगी भर यही सोचते रह जाते हैं, जो जॉब मैं कर रहा हूँ या जो बिज़नेस मैं कर रहा हूँ या कर रही हूँ, क्या ये मेरे लिए सही है, क्या यही मेरा फील्ड था? और हमें ऐसा लगता है कि कोई ना कोई चेंजेस की ज़रूरत है, ये मुझे उतनी कामयाबी नहीं दे पा रहा है। तो कैसा हो अगर हमें पहले ही पता चल जाए कि हमें कौन सा करियर ऑप्ट करना चाहिए सो that कि वो हमें कामयाब बना सके। तो आज मैं आपसे इसी विषय में बात करने वाली हूँ। हम बात करने वाले हैं आज डेस्टिनी नंबर वन के बारे में। तो बने रहे मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक। नमस्कार, Om Namah Shivaya. I am Sushmita Abbi and I welcome you to my channel Jeevan Chakra cycle of life. जैसे पर्सनालिटी नंबर, जैसे कि मैंने आप सबके साथ शेयर किया है पर्सनालिटी नंबर वन से लेके पर्सनालिटी नंबर नाइन के बारे में, हमें हमारे व्यक्तित्व के बारे में बताता है, हमारी पर्सनालिटी के बारे में बताता है, हमारे बिहेवियर के बारे में बताता है। उसी तरह डेस्टिनी नंबर, जिसे हम लाइफ पाथ नंबर भी कहते हैं, वो हमें बताता है कि हम अपने करियर में, हम अपने काम में कैसा करेंगे। वैसे तो मैंने आपके साथ राहु, केतु और Shani, that is number four, seven and eight के बारे में ऑलरेडी शेयर कर रखा है। अगर आपने नहीं देखा है तो आप इस आई बटन में ज़रूर देखिएगा एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं इसका लिंक दे दूँगी, आप ज़रूर देखिएगा। तो अब मैं ये सीरीज़ शुरू कर रही हूँ, आप लोग ज़रूर आके हर हफ्ते देखिएगा कि आपका डेस्टिनी नंबर जो है आप आके चेक कर सकते हैं कि आपको कौन सा करियर चूज़ करना चाहिए, या आपकी फैमिली में अगर कोई है, फ्रेंड्स हैं, रिलेटिव्स हैं, उनके साथ ज़रूर शेयर करिएगा तो उनको ज़रूर हेल्प हो जाएगा। अब यहाँ डेस्टिनी नंबर क्या होता है उसे समझने की बात है। डेस्टिनी नंबर होता है कि पूरा डेट ऑफ बर्थ, जो भी आपका पूरा डेट ऑफ बर्थ है उसको आपको ऐड करना है, सम अप करना है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका डेट ऑफ बर्थ है सिक्स सिक्स नाइनटीन नाइन्टी सिक्स, तो आपको प्लस करना है, उसको ऐड करना है six plus six plus one plus nine plus nine plus six is equal to आएगा थर्टी सेवन। अब इस थर्टी सेवन को भी आपको सिंगल नंबर में लेके आना है, तो आप क्या करेंगे, three plus seven is equal to one, ten आएगा तो ज़ीरो का कोई वैल्यू नहीं है, तो आपका डेस्टिनी नंबर आएगा वन। दैट मीन्स आपको भी जो करियर में डेस्टिनी नंबर में लाइफ पाथ में जो रूल करते हैं, जो प्लैनेट रूल करते हैं, वो है सन। और जैसे कि मैं पहले आपसे डिस्कस कर चुकी हूँ, सन के बारे में तो हम सब जानते हैं, सर्वश्रेष्ठ प्लैनेट है। आपका भी बिहेवियर बिल्कुल वैसा ही हो जाता है, आप बिल्कुल किंग होते हैं एंड दूसरों के अंडर काम करना आपको उतना कोई खास पसंद नहीं आता। तो देख, अक्सर देखा गया है कि डेस्टिनी नंबर वन वाले अपना ही काम करते हैं और उसी में वो खुश होते हैं।
और अगर आप जॉब की बात करें तो डेस्टिनी नंबर वन जैसे कि सन है, आप को जो प्लैनेट रूल करते हैं और आप में एक किंग की जो सारे कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं वो होते हैं आपके अंदर, तो आप बेसिकली लोगों से काम बहुत अच्छा करा सकते हैं। तो आप देखेंगे कि बहुत सारे मैनेजर्स हो गए, टीम लीडर्स हो गए, वो डेस्टिनी नंबर वन वाले होते हैं। डेस्टिनी नंबर वन वाले लोग बहुत लकी होते हैं गवर्नमेंट जॉब्स में। एंड अगर आपको नंबर वन जो है वो फेवर कर रहा है तो आप देखेंगे कि बहुत हाई पोजीशंस में होते हैं, ये छोटे मोटे पोजीशंस में नहीं होते हैं। गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में जो हाई पोस्ट, हाई लेवल जो वर्क होता है वो डेस्टिनी नंबर वन करते हैं। किसी सोशल ऑर्गेनाइजेशन के अंदर बहुत अच्छा करते हैं, केमिकल इंडस्ट्रीज़ के अंदर बहुत अच्छा करते हैं, बहुत अच्छे लॉयर होते हैं, जज होते हैं, एडवोकेट्स होते हैं, एंड that to बहुत हाई पोजीशंस में होते हैं। एंड uh, जहाँ बात करते हैं इवन टीचर्स भी अगर वो होते हैं तो आप देखेंगे कुछ समय के बाद ही वो प्रिंसिपल बन जाते हैं या बहुत ही हाई पोजीशन में वो पहुँच जाते हैं। ऐसे होते हैं डेस्टिनी नंबर वन वाले। और ये सारे आपके लिए फील्ड्स हैं। इवन आप मेडिकल लाइन में भी बहुत अच्छा कर सकते हैं एंड इवन आप आर्मी में भी बहुत अच्छा कर सकते हैं क्योंकि आपके अंदर बहुत एनर्जी होती है। अगर आपको नंबर वन फेवर नहीं कर रहा है तो आपको गवर्नमेंट जॉब तो मिल सकती है, लेकिन आप देखेंगे कि आप लोअर रैंकिंग में लाइक क्लर्क वगैरह की पोजीशन में आपकी पोस्टिंग होगी अगर आपको नंबर वन फेवर नहीं कर रहा है तो। अब जान लेते हैं कि आपके लिए कौन-कौन से बिजनेसेस जो है वो बहुत अच्छे होते हैं, कौन-कौन सा बिजनेस करें तो आपके लिए बहुत फ्रूटफुल होगा। अगर आप कोई जेम स्टोन्स का काम कर रहे हैं या गोल्ड से रिलेटेड काम कर रहे हैं या वेजिटेबल्स का काम करते हैं, फ्रूट्स का काम करते हैं, एंड वेजिटेबल्स में भी अगर मैं कहूँ स्पेशली अनियन का अगर आप काम करते हैं, टोबैको से रिलेटेड अगर आप काम करते हैं, एनीथिंग रिलेटेड टू पल्सेस, दालों का काम, और उसमें भी उड़द दाल का काम आप अगर आप करते हैं, you know बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। वीट का काम करते हैं आपके लिए, वो भी बहुत अच्छा रहने वाला है। फाइबर से रिलेटेड कोई भी अगर आप काम करते हैं, पेट केयर से रिलेटेड अगर आप कोई काम करते हैं तो आप देखेंगे कि आपको बहुत ज़्यादा कामयाबी मिलेगी। लेकिन यहाँ आपको ये भी जानना है कि जब आप अपने आप को एडवर्टाइज़ करते हैं तो आपको एडवर्टाइज़ करना है आज के ज़माने के हिसाब से। ऐसा नहीं कि जैसे पहले आप के ज़माने में न्यूज़पेपर में या पैम्पलेट्स बांट देते थे, वैसे नहीं। आपको जो ट्रेंड चल रहा है उसके हिसाब से आपको अपने आप को एडवर्टाइज़ करना है, तो आपको बहुत ही अच्छा फ्रूट्स उससे मिलेगा, आप बहुत ज़्यादा कामयाब होंगे। चलिए अब मैं आपके साथ कुछ टिप्स शेयर करती हूँ कि कौन से दिन आप अपना काम शुरू करें तो आपको बहुत ज़्यादा फलेगा, या फिर कौन से डेट पे आपको काम नहीं करना चाहिए। तो चाहे आप इंटरव्यू देने के लिए जा रहे हैं, एग्ज़ाम के लिए जा रहे हैं या कोई टेंडर के लिए जा रहे हैं, तो आपको कौन से डेज़ में जाना चाहिए? मंडे, संडे एंड वेंसडे आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा।
और कौन से डेट्स में आपको कोई भी नई शुरुआत नहीं करनी चाहिए, वो है 4 एंड 8। इन दो डेट्स में आपको कोई भी नया काम शुरू नहीं करना चाहिए, एग्ज़ाम के लिए नहीं बैठना चाहिए, इंटरव्यू के लिए नहीं जाना चाहिए या कोई टेंडर के लिए अप्लाई नहीं करना चाहिए। आशा करती हूँ आपको ये सारे डिटेल्स अच्छे लगे होंगे और आपके काम आएंगे। That's all for today. जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Om Namah Shivaya.